चैलेंज़, स्ट्रगल्स, मोटिवेशन और हार्ड वर्क आपके सपने को पूरा करते हैं कहा भी जाता है कि काम्याभी एक दिन में नहीं मिलती बगर ठान ली जाए तो एक दिन जरूर मिलती है और जब आपके सपनों को आपकी फामिली का सपोर्ट मिल जाए तो आपके होसले तो यूही आसमान छूने लगते हैं हम बात कर रहे हैं एशियन रेस्लिंग चैंपिन्शिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली इंडियन विमन रेसलर नवजोत कौर की किसान परिवार में जन्मी नवजोत पंचाब के अमरित सर की रहने वाली है और आज हर उस बेटी को मोटिवेट कर रही है जो खेलना तो चाहती है बगर सपोर्ट के बिना आगे नहीं बढ़ पाती कि इस्टर कर रहे थे और पापा को बागता शोक ता कि मेरी बेटियां कुछ गेम करें क्योंकि पापा पीडियू-पॉट रहे है कि वो एक बेटी ओके देश का नाम रोशन किया है तो पापा मैशन चाहते थे कि मेरी बेटियां भी देश के लिए कुछ करें देश के लिए मैडल जीते तो पापा ने सब से पहले sister को wrestling में डाला तो sister जाते थिए फिर दीरे दीरे ऐसे मैं मैं सेम स्कूल में study करने लिया जाने लगी तो sister मुझे भी साथ लेके जाते थि दीदी प्रैक्टिस कर रहों छेक इक दिन तो उनके तो दीदी उसी इन्जिरी में प्रेक्टेस करते रहे, करते रहे और फिर उनके नहीं में बहुत जादा प्राब्लम होगी नरी को दिखाया। तो डॉक्टर बुला कि ये बहुत ज़ादा प्राब्लम होगी है तो इसमें बहुत टाइम लगेगा रिकवरी होने में और वो सकता है कि गेम भी ना कर पाओ फिर उसके बाद जैसे दीदी बहुत दिस्टर्ब हो इस बाद से क्युक्कि दीदी नैशनल लेवल तक के लिए है जो उन्हीं नैशनल में सिल्वर मैडल है इंटर यूनिवस्टी में ब्राउंस मैडल है तो दीदी का सपना था कि जो पापा ने सपना देखा था कि मेरी नहीं कर पाए फिर उसके बाद दीदी ने एक दिन मुझे बोला अपने बास बुलाया और अपने बास बुला के मुझे बिठा के समझाया कि नो जो कि एक सपना पापा ने देखा था कि पीटी उशा की तरह मेरी बेटियां इंडिया के लिए खेल लें तो अब मेरे तो इंज उस रात सोचा बहुत कि मेरे बेहन और मेरे पापा के लिए मुझे करना पड़ेगा बेहन के अधूरे सपनों को पूरा करने निकली नवजोत ने फिर कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा लगातार प्राक्टिस और सपोर्ट ने रेस्लिंग में उन्हें एक अच्छी शु जुनियर केडिक नेशनल में मेरा ब्राउं़ मरे उसके बाद फिर मैं दो साथ में जूनियर की येंपियन bang मुझे अगी जब मैं कर सकती हूं जब मैं उस दोने ने खेलने गई थी तो मुझे इतना अपने वंपे घंपने नहीं नहीं ता कि मैं फर्स आ जाओंगी मुझे ऐसा था ठीक है एक इंटरनेशनल लड़की के साथ कुष्टी है तो थीक एक थर्ड प्राउंस कुछ आ सकता है। फिर जैसे मेरी उस लड़की के साथ कुष्टी होई वो इंटरनेशनल प्लेयर थी अर्याना की थी तो मैंने उन्हें थर्टी सेकिंड में हरा दिया तो उसके बाद मेरा गोल्ड आया फिर जब उस गोल्ड आने के बाद दोजर साथ में ही मेरा केड़िट में एशिया के स्लेक्शन हुआ कुछ रीजन थे उसमें तो हमारी टीम नहीं जा पाई तो उस टाइम में बहुत दुखी भी होई फिर कि एक पापा का सपना था जो इंटरनेशनल प्लेयर होनेगा मेरा वो आज में पूरा कर सकती थी सर न मुझे मिलेंगे फिर उसके बाद मैं फिर अपना हर दिन जेही सोच की लगी लिए कि हाने मुझे कुछ करना है मेरे फैमली के लिए मेरे पापा के लिए दीदी के लिए तो मैं फिर उसके बाद कंटीनू प्रैक्टिस करती रही फिर 2008 में मेरा स्लेक्शन हुआ सीनियर टीम बस एक बार इंटरनेशनल होने से कुछ नहीं होता ऐसा करना है कि जो दुनिया में हमेशा याद रहे फिर वो दिन है उस दिन के बाद कभी पिछे मुर्के नहीं देखा हमेशा दिन रात में इनन्द की अपनी फैमली का सोच के अपने पापा का सोच के 2009 में जूनियर एशिया में गोल्ड और जूनियर वर्ल्ड में ब्रॉंज मेडल भी जीत चुकी नवजोद पॉजिटिव आजिट्यूट के साथ गेम खिलती है अपनी हर जीत को अपनी फैमली को डेडिकेट करने वाली नवजोद जब सीनियर एशिया में ब्रॉंज मेडल जीत कर देश लौटी तो उनके पिता की आँखे खुशी से नम थी क्योंकि उनकी बेटी सपने पूरे कर रही थी कॉमन वर्थ गेम्स में पार्टिस्पेट करना बहुत बड़ी बात होती है और मैडल जीतना तो और भी बड़ी बात हो जाती है भी खुशे में आपनी गेम की है और वही इसा स्पोर्ट सिस्टेम भी नहीं था जो मुझे स्पोर्ट करता हो जा हम कहीं से पॉन्सर मैं ज़्यादा तो कोई स्पोर्ट सफ्टेम हो bearing कर जा लेकि और मूम में बिला बहुए बात बार मेरे डाइट का खर्चा पुरा करने के लिए पापा ने करजा लिया है बहुत बार तो ऐसे करते करते फिर 2014 में हमें ये बोला गया कि अगर आप कॉमरोस गेंज मेडल लेके आते हो तो हम आपको जॉब जूरूर देंगे जब मैडल आया तो मैंने बुगवान का हाथ उपर करके ब पैसों के लिए रेस्लिंग पावरफुल गेम जिसमें आपकी ताकत बढ़ाने में आपकी सोच मदद करती है सकरात्मक रवय्या आपको हर दर्द से गुजरना सिखाता है बैक इंजरी के बावजूद नवजोद ने हार नहीं मानी और 2017 के वर्ल्ड ट्राइल्स में मिली जी करना है क्योंकि ब्राउंस भी था सिल्वर भी था मेरे पास 2013 में एशिया में सिल्वर मैडल था तो जब 14-18 में हम गये एशिया केलने तो पहले दिन विनेश की वाउड थी तो विनेश यह बिल्कुल एक पॉइंट से गोल्ड से रहेगी ते पीच्छे तो फिर विनेश और मैं और साक्षी कुष्टी देख रहे थे उसकी ओनलाइन इस पर तो हम होटल में थे तो जब विनेश एक पॉइंट से रहेगी तो मैंने का यार शिट आज बोल्ड आ जाता क्योंकि आज तक अंडिया का गोल्ड नहीं आया था तो साक्षी कहते कोई नहीं जो तब हो गया तो जपन के साथ बाोट नहीं है तो सर असने लगें यहां कोई बात नहीं कर द। कि हमारा यूंधा कि सबकी सबके साथ कुष्टी होने का system था तो सरब दुबारा भी आएगी चिंतना कर तू बस अगली कुष्टी के बारे में सोच फिर मैंने मेरे कुष्टी होई दो कुष्टी और रही उनको मैंने हराया फिर मेरे जपान के सल फिर फाइनल बाउट आई वोल उस थी बहुत अच्छी चली मेरी अच्छा स्पोर्ट था और जैसे फिर मेरे कुछ लास्ट टाइम रह रहा था तो कुल्दीप सर और चिला रहे थे बिटाब डिफेंस करना कोई गलती नहीं करना बार से जो भी मुझे बता रहे थे वो सब मैं सुन रही थी मुझे एक लड़की की अवाजबार से कलियर सुन रही थी उस दिन कि मुझे क्या बताना चाहरे हैं जब वो कहा रहे थे डिफेंस तो डिफेंस जब वो कहा रहे है तो सब कलियर आ रहा था मेरे पाद फिर उसके बाद जब मैं फस्ट आये जब मेरा गोल्ड आया तो खुशी इतनी कि बाइस साल से रेसली में गोल्ड नहीं था और वो मुझे दिया था एक लिखा गया है थे आसमें कि नवजोद है फर्स्ट विव्मेंट जिसमें गोल्ड जीता था नवजोद की सफलता का सब ने दिल खोल कर स्वागत किया देश को गोल दिलाने वाली बेटी ने उन सभी का मूँ बंद कर दिया था जो बेटियों के खेलने को गलत मानते थे पिता का सपना साकार कर चुकी नवजोद सब के लिए प्रेणा बन चुकी थी जो लोग अभी बाते करते थे कुछ कहते थे ऐसा कि पापा को बोज देते हैं लड़कियों को कि दर डाल दिया गेम में कैसी कैसी कपड़े पहनती हैं पता नहीं कितने कितने दिन घर नहीं आती क्योंकि मैं केंपे नहीं थी जादा टाइम तो लोग बोट कुछ बोलते थे तो वो सब लोग भी मारेगर थे उस दिन और वो लोग पापा को बदाई दे रहे हैं, मिल रहे हैं, तो मैंने सुचा कि देखो जो लोग आपको जा आपकी फैबली को मेशन पूरा बोलते हैं, उस आप के पप फादर का लड़की वो बार बेज रहे हैं, तो उसको गलत कहते ह पाँच के टाइम से को जब मैडल आया, तो वो सब आगे, सब कहने लगया, हम भई, हम तो जानते हैं, हम तो जानते हैं, तो वो सब चीजे थी, बहुत अच्छा लगा, पूरे गाउने बहुत अच्छा वेलकम किया, बहुत खुशी हुई, दोसर अठा में आठ मार्च को म के ले, उसमें मेरा कुछ अच्छी परफॉर्मस नहीं आई, प्यूंकि उस टाइम मेरे इंजरी थी, हाथ में, काफी ज़्यादा प्राब्लम थी, उसके बाद लॉकडाउन हो गया, लॉकडाउन में कुछ भी नहीं हुआ था, और लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा प्र की रेसलर हैं, इतने स्ट्रगल्स की बाद भी उनकी सोच प्रोग्रेसिव है, इंजरीज भी उन्हें रोक नहीं सकी, कोशिश करते रहना और जीतना उनके जज़बे को दर्शाता है. पैसे की प्रेक्टिस की, अच्छे कोचिस की, सब कुछ मिलता है. तो क्यों ना हम चोटे बच्चों को, जो हुमारे चोटे बच्चे हैं भी, जो गेम में इंट्रस्टेड हैं, उनको शुरू से ही उनका साह दिया जाए, उनको उनकी फैमिली का बैक्राउंड दे के उनकी ह पर बहुत से लोग मैंने ऐसे देखे हैं, जैसे मेरी जर्नी रही है कि मैं एक ऐसी फैमिली से हूँ, बहुत ज़्यादा मीर फैमिली नहीं है, पांच किले जमीन है, तो ऐसे बहुत से प्लेयर हैं, जो सिर्फ पैसों की कमी के कारण पीछे रह जाते हैं, उनके इंजरी हो पैसा नहीं है, ठीक हूने का रिकवरी करने का, तो इस बात पर जरूर गवर करना जाहिए कि जैसे और कंट्रियों में होता है कि छोटे बच्चों को स्पोर्ट की जाती है, उनकी एक लेवल बना दिये जाते हैं कि जिसका डिस्टिक में मैडल है उसको इतना मिलेगा, इसक इसको इतना मिलेगा, जिसका नैशनल में इसको इतना मिलेगा और इतनी उसकी स्पोर्ट की जाएगी, तो वो करनी बहुत जरूरी है कि तांकि मारादेश ओलम्पिक में ज्यादा-ज्यादा मैडल लेकि आ सके हैं.